अब हम देखेंगे कि नोड port पर हम साथ में स्पेसिफाई करना चाहते हैं कि भाई नहीं, ऐसे डायनेमिक port ना आसान कर, हमें क्या कर, एक फिक्स port असाइन कर। तो हमने एक फ़ाइल है हमारे पास pod hyphen service hyphen N P fix port तो A P I version V one ही है काइंड ऑफ हमारा ऑब्जेक्ट है service है मेटा डाटा फिर हमने क्या कह दिया name web N P F P लिख दिया कि फिक्स port है। स्पेसिफिकेशन हमारी होगी कि सिलेक्टर कौन सा कर ले apps nginx web use कर ले। पोर्ट्स में हमने क्या कर देना है प्रोटोकॉल टीसीपी यूज़ करते हैं। port हमारा क्या हो गया एटी हो गया। हमने टारगेट port भी डिफाइन कर दिया, हालांकि ये ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वो अगर नहीं डिफाइन करोगे तो ये जो सेम है उसी को टारगेट port ले लेगा, अगर डिफरेंट हो तब स्पेसिफाई करने की ज़रूरत है। अब यहाँ पे हमने क्या कर दिया, NodePort स्पेसिफाई कर दिया है कि हम थ्री वन ज़ीरो एट ज़ीरो कुछ भी रख सकते थे, एक रैंडम मैंने फिक्स port कर दिया है आपको एग्जांपल देने के लिए। और टाइप ऑफ service हमारी क्या है, NodePort है। तो हमने क्या कर दिया, ये थ्री वन ज़ीरो एट ज़ीरो हमने यमल फाइल में कर दिया है। तो हम इसको देख लेंगे फाइल को कैट कमांड से। और अगेन हमने सिलेक्टर क्या यूज़ किया, apps equal to nginx web. तो हमारा एक ही port रन कर रहा है, तो वो जो एक ही port हमारी इस service के अंडर आ जाएगा। तो हमने अप्लाई कर देना है। बट अब हमें क्या है कि आ, हमने रैंडम port नहीं असाइन होगा, हमने जो port स्पेसिफाई किया है वही होगा। तो इसका मीनिंग ये हर एक नोड पे ये वाला port ओपन कर देगा। तो हम क्या कर सकते हैं, हम हर एक नोड पे जाके उसके इस port से मीन नोड आईपी और NodePort इस वाले कॉम्बिनेशन से हम असेस कर सकते हैं। बट हम देखेंगे कि वो नहीं कर पा रहा, इसलिए हम पहले ही क्या करेंगे, फायरवॉल के इस रूल को, ये इस port को क्या कर देंगे, ओपन कर देंगे। और service से हमने क्या कर लेना है, kubectl गेट service से हमें डिटेल मिलेगी, ठीक है। हम ये भी ऑब्जर्व करेंगे, आपने यहाँ पे एक क्लस्टर आईपी भी क्रिएट किया है। फिर हम एक डिस्क्राइब कमांड को भी यूज़ करके देखेंगे, जिससे हमें पता लग जाएगा और ज़्यादा डिटेल में। और डायग्रामेटिकली बिल्कुल सेम वाली है कि अब हम जो नोड आईपी है प्लस NodePort है, इस केस में हमारा फिक्स है, उससे जब असेस करेंगे, पहले हमारा यहाँ पे traffic जा रहा है, फिर वो किस कॉम्बिनेशन पे जाएगा, क्लस्टर आईपी और जो आपका सर्विस port है उसका कॉम्बिनेशन पे, फिर एंड में जो आपका traffic है वो काम पे चला जाएगा एंड पॉइंट में। तो आपने ज़रूरी नहीं है कि एक ही नोड वाला है, अब हमारे केस में क्लस्टर के अंदर तीनों नोड है, तीनों में से किसी नोड पे भी जाके आप असेस कर सकते हो। बाद में हम इस service को क्या कर देंगे, हम डिलीट कर देंगे। ए, तो ये अब हम देखने की कोशिश करेंगे, इसकी डेमो देखने की कोशिश करेंगे।